वेलकम तो मोविस क्लासेज हम लोग अपनी चैक्टर रेशनल नमबर को पढ़ रहा है थे अभी मुझे के निक्स एक्सरसाइज को देखते हैं अगले एक्सरसाइज आपके होगा क्या कि अपने जो भी पहले पढ़ी हैं अभी शारी चीजा भी यहां पर फर्क इतना है कि पहले जो भी आमने प्रॉब्लम से देखे थे वह सिंपल आपके प्रॉब्लम औरिंट थे उसे पहले दो तीन चीजा आपको पता होना चाहिए जैसा आपके नेक्स फॉब्लम और गोश्यंस में आपको दो तीन चीजों के बारे हम पता बता गया कि जब कर घूब्लम बात करेंगे कोस्ट का एवेन वह कॉस्ट किसी भी आक्टिविटी का हो तो कॉस्ट का जो वैली रुपे के लिए और इतने मुझे तू आप या 20 मीटर ले लो मैंने क्या करा इतने रुपा मैंने 20 मीटर कप्रे खरी दे तो फाइनल इससे अपको प्रॉब्लम क्या होगा अगर मैं पूछी कि बताओ आप ना की रेट क्या है रेट मतलब क्या जाता है कि दर कि आपने पॉ अगर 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 के बता हो तो आपको पता होगा कि सब्सक्राइब करते है एक ऐसा क्वाडिया ओटर अगर जाता है एंट या नि वह इसको बोल सकते हो साइड स्क्वाइट अगर हम बात करें एडिया ओफ रेक्टेंगल का तो एडिया ओफ रेक्टेंगल का जो फॉर्मूला होता बबू वह हो जाता है लेंथ इंटू बिद तो आपको इसी तरह के तीन-चार पॉने बाला है चले देखते हैं यहां पे सिर्फ आपके वही ऑपर कोश्चन उठा लिया है सारी कोश्चन तो है नहीं में पास और में पर दो-चार हो भी मैं देख लिता हूं एक कोश्चन में 6 उठा रहो जहां पर बोला जारा है कि यह कार है वह मूव कर रहा है मतलब चल रहा है ठीक है मूविंग है और उसका एवरेज स्पीड अब अच् सक्स्टी होल 2 x 5 km per hour अब बोला जारा है कि यह अगर कार है यह कितना डिस्टेंस कवर करेगा तो बोला जारा है कि अगर इसका टाइम की बात करें तो टाइम इसका जो लग रहा है कि यह कार आपका सिक्स होल 1 x 4 आवर चला तो बता ही कि यह टोटल कितना डिस्टेंस कवर करेगा तो डिस्टेंस का फॉर्मोला क्या होता है ताइम इंटू स्पीड अगर टाइम इंटू स्पीड की बात करें तो आप सीधा मल्टिप्लाइ करो 60 होल 2 x 5 इंटू 6 होल 1 x 4 यह भी आवर में यह 500 kilometer per hour अगर युक्ड अवर आवर कि बात की बात हो रही तो तो हम चेंद नहीं करेंगे चला यहां पर अप्कै करना सको करना मल्टिप्लाइ करने के करने कैसे के आपको पता हो गगा करना सक करना तो यह खुँँ उसके बाद कुच और प्रोब्लाइस के बाद के रह तो एक और कोशिन से आम लुख देख लेते हैं कि अगर जो में कोश्चन ले रहा हूँ अपका नाई नंभर कोश्चन आप को 9 ने अप 12 देते हैं ठीक है मैं क्वेल नमें कोशे नेरा बोला जारा अच्पाट अफ्लेंथ एक क्वाड़ है जिसका जो लेंथ वाबू वह क्या है अपका एक क्वाड़ है उच्पाशन लेंथ लिए गयाए वह है 3 होल 1Wi2 meters clear उसके साथ ही बोला गया है अक्वाड लेंथ तो इसको बोला जाल कि has been cut into 26 pieces तो क्या करा गया 26 pieces में cut गया गया अब 26 pieces ने cut किया गया और वहाँ पे साथी बोला गया आफ इकोल लेंग यानि कि सारे के सारे बराबर बाट है तो सिंपल से बात करें कि आप बताएं कि इसके इसको मैंने क्या करा 26 अहलग बराबर पीसे में बाट जाए आपका टोटल इस तो इस तरह साथ कूस प्रोब्लम दिये जाएंगे जो आपको दिया प्रॉब्लम ले रहा है इसमें से रैंडम कोई भी कोश्य उठा रहा है तो टेंक्शन लेने की बात नहीं है अभी मैं कोश्य ले रहा हूँ आपका नूची से 16 नंबर 16 नंबर प्रॉब्लम देखे बोल गया अफ्र रिडिंग 7 वा 9 वुला जा रहा है एक बुक है उसका 7 वा 9 पर प्रॉठ पढ़ लिया गया है इतना गया रेट कर लिया तो उसके बाद करने हैं और उसके बाद बहुत कि इतना पढ़ रहा है के बाद जो left pages बचे हैं वो है 40 left pages बचे है 40 तो बताइए how many pages are there in the book उस book में total कितना है तो सबसे पहला अगर हम बात करें तो यह हमारा rest of the part बचा हो rest page जो हमने नहीं पड़ा तो लोग माल लेते हैं कि अगर वो fraction है यानि कि total book क्या था 1 था तो rest of the part कितना बचा हो है 1-7 by 9 आप इसको बोल सकते हो 2 by 9 हाना यहां पी क्या हो रहा है यह 2 by 9 40 pages है 2 by 9 कितना 40 pages है तो बताइए कि total 1 है यानि कि 9 by 9 होना ची है तो total 1 है कितना हो जागा तो आप सीथा इसको कर सकते हो रहा है आप इसको solve परेंगे तो कैसे होगा इसी आपको यहां पर दिख रहा होगा कि यह अगर 2 part 40 है तो टोटल जो बुक्स का पिंजेज होगा वो 180 cases होगा तो इस तरह साथ आपको प्रॉप्लम्स मिलेंगे जो आपको यहां करना इस एक्सराइज को आप लोग अच्छे से कंपीट करिएगा ठीक है तो और जो भी पब्लम होगा वह उन लोग बात कर लेंगा ठीक है तो अभी कहले में इतना छोड़ों आपको तरना कि है लोग मतलूड को मतलूअ है कब आपको पहले से कि तरह से अब क्रदशिक आपको आपको बता नहीं केडा कि यह यह थे इस 3 x 5 of a number exceeds 2 by 7 by 144 then find the number अगर यह बात के लिए तो कोशिशन से बोल के रहा है देखिए यहांपर बोलागा रहा है कि एक नमबर है एक त्री फिप्ट ऑफ नमबर एकसीड एकसीड कर रहा है कितना से 144 से समझे कुछ इस तरह से कि अगर माल लेते कि एक नमबर जो हमारा एकस है इसका थ्री वाइफ फाइफ पार्ट कितना हो जागा अगर हम बात करें इसके तूसावंथ पार्ट कितना हो जागा अब इसको लेक सकते हो तो बोला जारा कि यह बना जो नमबर है ना सी फाइफ पार्ट यह तूसावंथ पार्ट से उसके एक से चोवा लें तो बता यह नमबर किया नमबर कुछ इस तरह से बनेगा अब इसको अप्रिक्योशन को सॉल्व कर लेज़े तो फाइनल आपके पार समस्राइब जाएगा तो आपको करनेकर इस तरह से आपके प्रॉब्लम सॉल्व कर लेना अगर मैं इसको वाल गया इसोल तु144 आप इस काल्सियम देखे लेलो कितना हो जाएगा 35 हो जाएगा आप इसको करो तो 21 x और यहां को हो जाएगा 10x is equal to 144 अगर आप यहां पर देखो तो यह कितना हो जाएगा बचाइब आपको हो जाता है 11 x इसको मल्टिप्लाइ में दूसे साइड में कर देते हैं और यहां पर एक्स की बाद पर एक्स बाद पर कितना हो गया 144 इंटु 30 स्वाइब बाई 11 ठीक है अब यहां पर जो भी होगा यह आपका अंसर हो जाएगे ठीक है तो इस तरह सब क्या करना है आप प्रॉब्लम के सॉल्व करेंगे तभी के लिए इतना ही और अच्छे से कम्पीट करिए ख़त पर ही सेफ रहे हैं